हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विनोद और मैं जो आज आपके लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके ट्वेल्थ एग्जाम के लिए। तो चलिए अब इस क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। Torque and dipole in uniform two dimensional electric field. Torque and dipole in uniform two dimensional electric field. ये क्या है? डॉटेड लाइन जो आपको दिख रहा होगा ये क्या है? Electric field है। Electric field के अंदर एक डायपोल है ए बी, जिसका लेंथ क्या है? स्मॉल डिस्टेंस, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है? टू एल, और इस पर एंगल कितना बन रहा है? थीटा, और ये यहाँ पर एंगल परपेंडिकुलर है तो 90 डिग्री बनेगा। इसका मैग्नीट्यूड क्या है यहाँ पर? Q E. अब हम लोग आगे चलते हैं। Consider an electric dipole A B. A B हम लोग एक इलेक्ट्रिक डायपोल कंसीडर किए हैं, consisting of two point charge minus Q and plus Q. A point पर चार्ज कितना है? Minus Q, and B point पर चार्ज कितना है? Minus Q. Separated by a small distance two L, जिसका डिस्टेंस क्या है यहाँ पर? टू एल है। बहुत कोई यहाँ पर टू ए भी लेता है, आप पर डिपेंड करता है। हमें यहाँ पर टू एल ले रहा हूँ, इसका डिस्टेंस क्या ले रहा हूँ? टू ए। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। Let P is electric dipole moment of dipole. P क्या है? Electric dipole moment, जो हम लोग पिछले वीडियो में भी देख चुके हैं कि पी का वैल्यू क्या होता है, two Q L, two Q L. Let this dipole be held in uniform external electric field. जब इसको हम electric field में, इस इलेक्ट्रिक डायपोल को कहाँ रखते हैं? Electric field में, at an angle theta with the direction of E. E direction में एंगल कितना बनाता है? थीटा एंगल बनाता है। Force on charge plus Q at B equal to Q E. देखिए इसका मैग्नीट्यूड कितना है, फोर्स यहाँ पर कितना लगेगा? Q E, Q E B equal to Q E. इसका मैग्नीट्यूड कितना है? क्यू ई, और ए पॉइंट पर क्या हो जाएगा? इसमें भी Q E. Along E, force on charge minus Q at A equal to Q E, A equal to Q E, opposite to E, जिस जो इसके अपोजिट है, ई के अपोजिट साइड में है। These two forces from a couple which rotate the dipole. अब हम लोग डायपोल को क्या करेंगे, इस डायपोल को क्या करेंगे, रोटेट कराएंगे। जब रोटेट करा देंगे तो we draw, क्या ड्रॉ होगा, AC parallel to E. AC जो है वो पैरेलल हो जाएगा किसके, ई के पैरेलल हो जाएगा। एसी क्या हो जाएगा, इसके पैरेलल हो जाएगा। And BC perpendicular to E, ये बी सी जो है परपेंडिकुलर है किसके, ई के परपेंडिकुलर। बी सी जो है, बी सी जो है परपेंडिकुलर हो जाएगा किसके, ई के परपेंडिकुलर। तो एंगल क्या बनेगा इसमें, B A C equal to theta, B A C इसमें एंगल कितना है, थीटा, इसका एंगल कितना बन जाएगा, थीटा। तब हम लोग यहाँ पर लेंगे साइन थीटा। साइन थीटा का फॉर्मूला आप लोगों को पता ही होगा कि लंब बाय कर्ण। तो लंब इसमें क्या है, B C, sine theta equal to ये लंब बी सी और कर्ण क्या हो जाएगा आपका ए बी, ए बी आपका कर्ण हो जाएगा। तो B C by A B sine theta, B C same रह गया। ए बी का वैल्यू हम लोगों को पता है, इसका स्मॉल डिस्टेंस क्या होता है, ए से बी तक का distance two L, two L, two L sine, देखिए ये टू एल, उसके आगे ये बी सी का वैल्यू यहाँ से अगर हम निकालेंगे तो ये इंटू में चला जाएगा, तो B C equal to two L sine theta, two L sine theta, ये टू एल साइन थीटा इधर आ गया। अब हम लोग यहाँ पर टॉर्क देखेंगे कि इसमें टॉर्क कितना लग रहा है। तो टॉर्क का फॉर्मूला होता है magnitude of either force into arm, magnitude of, magnitude of either force into arm. इसमें आर्म क्या है, आर्म जो बी सी अभी हम लोग निकाले हैं टू एल साइन थीटा, वो है आर्म। और मैग्नीट्यूड हम लोग जो यहाँ पर है B equal to Q E और A equal to Q E जो निकाले थे वो है मैग्नीट्यूड इसका। तो torque equal to magnitude of either force Q E into B C, B C का वैल्यू हम लोग अभी देखिए निकाले हैं टू एल साइन थीटा, ये टॉर्क रह गया, क्यू ई भी रह गया, बी सी का value two L sine theta हम लोग पुट कर दिए। अब अभी हम लोग कुछ देर पहले जाने थे कि इलेक्ट्रिक dipole मोमेंट का फॉर्मूला क्या होता है, P equal to, P equal to two Q L, P equal to two Q L. तो यहाँ से क्या क्या बाहर आ जाएगा, two Q L, two Q L ले लिए, और यहाँ पर ई आपका रह गया, साइन थीटा भी रह गया। टू क्यू एल का फॉर्मूला, ये torque equal to two Q L का फॉर्मूला पी, ये ई सेम रह गया, साइन थीटा। यहाँ पर भी आप लोग आंसर छोड़ सकते हो, या फिर इसमें साइन थीटा का वैल्यू कितना 90 डिग्री ले सकते हो, या तो 180 ले तो जीरो हो जाएगा, अनस्टेबल। जब 90 डिग्री होगा तो ये क्या होगा, स्टेबल इक्विलिब्रियम, और जब 180 लीजिएगा तो क्या हो जाएगा, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। तो आंसर आप यहाँ भी छोड़ सकते हो या तो एक लाइन बढ़ा भी सकते हो। यहाँ पर torque mod equal to P E mod, ये हो गया आपका final answer, sine theta equal to zero हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा। और ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और किसी भी क्वेश्चन में आप लोगों को दिक्कत होता है तो मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दें, या तो फिर मैंने कॉन्टैक्ट नंबर डाल दिया है उसमें आप लोग मैसेज भी कर सकते हो। तो thank you, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.